हाय फ्रेंड्स, अदालत में कैसे करें Cross examination? Cross examination एक बहुत बड़ा हथियार है। ट्रायल कोर्ट में होने वाली Cross examination की गूंज, इसकी आवाज हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचती है। ऐसी चीजें उससे पूछने की जरूरत है और उसको सामने लाने की जरूरत है जिससे ये कोर्ट को लगे कि ये विश्वसनीय गवाह नहीं है, ये झूठा गवाह है, गलत गवाही के लिए इसे कोर्ट में लाया गया है। Cross examination का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है कि जो उसने एग्जामिनेशन इन चीफ में बोला है उनको गलत साबित करना। तीसरा उद्देश्य है Cross examination का गवाह से ऐसी चीजें बुलवाना, उससे ऐसी बातें पूछनी होती हैं जिससे आपका पक्ष मजबूत हो, आपके डिफेंस की बातें उसके मुंह से आनी चाहिए, ऐसी कोशिश करनी होगी। दोस्तों, Cross examination में प्रश्न पूछे जाते हैं गवाह से, साथ ही साथ उसे सजेशन भी दिया जाता है। सजेशन का मतलब है कि आप किसी फैक्ट को, किसी तथ्य को जानते हो और उसकी जानकारी को उससे कंफर्म करने के लिए आपने पूछा है। इसमें आपके डिफेंस वाली बातें आनी चाहिए, उल्टे सीधे सजेशन कभी ना दें। दोस्तों, गवाह अगर किसी एक मुद्दे पे झूठ बोल रहा है तो उससे 100 प्रश्न पूछें, उसी मामले में छोटी छोटी डिटेल लें और वो जो कुछ भी बोलेगा वो झूठ होगा। एक झूठ को दिखाने के लिए उसे 100 झूठ बोलने होंगे। आपके प्रश्न के जवाब में अगर गवाह ने ऐसी बातें कह दी जो आपके उद्देश्य को पूर्ण करता है, आपके चीजों को सपोर्ट करता है, तो आप खामोश हो जाएं। अब ज़्यादा उससे उस बिंदु पे पूछने की ज़रूरत नहीं है, नहीं तो वो फिर उसे मैनेज कर लेगा और अपने एक्सप्लेनेशन को वहां ला देगा। Cross examination का एक बहुत ही महत्वपूर्ण टेक्निक है दोस्तों कि आप जब भी प्रश्न पूछो उससे जरूर पूछें कि आपको कैसे पता, आपको इसकी जानकारी कैसे हुई। तो अगर वो कहीं भी ये गलती कर बैठता है कि मुझे इसने बताया, मुझे राम ने बताया, मुझे ए ने बताया, मुझे बी से मालूम चला, तो ये हियर से है दोस्तों। Hearsay is no evidence. सुनी सुनाई बातें कानून की नज़र में कोई एविडेंस, प्रमाण नहीं है। आपके प्रश्न के उत्तर में गवाह उल्टी सीधी बातें कर रहा हो तो साफ कह दें कि आप मेरे प्रश्न का जवाब दें, मेरे बिंदु पे जवाब दें, मुझे आपकी इधर उधर की बातें नहीं सुननी है। आपके पास उस विटनेस के खिलाफ अगर कोई उसका बयान है, उसने किसी और कोर्ट में किसी और केस में कुछ बोला हुआ है या पुलिस को उसने कोई बयान दिए हैं, 161 का बयान सीआरपीसी के तहत दिए जाते हैं, ऐसा कोई बयान है जो अब वो कह रहा है उससे बिल्कुल अलग है या उसके साथ विरोधाभासी है, ऐसे बयानों को आपको उसे दिखाना है, उसे पढ़कर सुनाना है, उसे पढ़ने को देना है और फिर कहना है कि आप जो यहाँ कह रहे हो और आपने इस मामले में ये बोला हुआ है।
इसको बोलते हैं कंट्राडिक्शन। ये Cross examination का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट और रोल है। मैं आपको बता दूं, जिस प्रीवियस स्टेटमेंट यानी पहले के बयान से आप विटनेस को कंट्राडिक्ट कर रहे हो, उसकी कॉपी आपको कोर्ट के रिकॉर्ड में लानी है। कोर्ट की फाइल में वो कॉपी जाएगी। जज को कंसस रहना है, उनको देखना है कि सही क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, इरिलेवेंट क्वेश्चन तो नहीं है, स्कैंडलस किसी को बदनाम करने के लिए प्रश्न तो नहीं पूछे जा रहे, किसी का चरित्र हनन करने के लिए सिर्फ प्रश्न तो नहीं पूछे जा रहे। जज को Cross examination के वक्त चीजों को देखना होता है। दोस्तों, अब मैं बता दूं कि अगर जज साहब कोई ऑब्जेक्ट करते हैं या फिर दूसरे वकील ऑब्जेक्ट करते हैं कि ऑब्जेक्शन my Lord, ये क्वेश्चन बिल्कुल इरिलेवेंट है, इस केस से इसका कोई लेना देना नहीं, तो ऐसे मामलों में आपको कन्विंस करना है कि सर इसकी रिलेवेंसी है, जज साहब को ये बातें कहनी है, सर ये रिलेवेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है इस मसले को, इस मुद्दे को निर्णय पे पहुंचाने के लिए, इस केस से जुड़ी हुई बातें हैं। सीधे सजेशन कभी ना दें। सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों, सजेशन गलत देने से वो आपके खिलाफ चली जाएंगी चीज़ें। Cross examination में दिए जाने वाले सजेशन आपके डिफेंस को दिखाते हैं, आपका जो बचाव के पॉइंट्स हैं उन्हीं पॉइंट्स को लाना होता है। जस्ट सजेशन के लिए सजेशन दे देना, कुछ भी कह दो, ये वाली बात नहीं होनी चाहिए। Cross examination करते हुए कभी भी उत्तेजित ना हो, कूल माइंड से, शांत दिमाग से Cross examination करें। अगर आप उत्तेजित हो गए तो आपके प्रश्न छूट जाएंगे, आपकी चीजें जो आनी थी वो नहीं आ पाएंगी। इसलिए विटनेस को उत्तेजित होने दें। अगर वो रिएक्शन देता है तो उसके लाइनों को आप नोट कराएं कोर्ट में, उसके बयान को आने दें। एक इंपॉर्टेंट बात बताऊं दोस्तों कि कभी भी बिना तैयारी Cross examination कोर्ट में ना करें। आप विदाउट तैयारी ना जाएं, क्योंकि Cross examination के नज़रिए से फाइल को देखना बहुत ज़रूरी है, प्रश्नों को तैयार करना बहुत ज़रूरी है। नॉर्मल जानकारी उस केस में आप रखते हो, उस आधार पे आप खड़े हो गए और आपने Cross examination कर दिया तो बहुत सारी महत्वपूर्ण चीज़ें रह जाएंगी। Cross examination में चीज़ें अगर नहीं आई सामने जो आ सकती थी, या वो बातें जो सजेशन में रखी जा सकती थी वो बातें कोर्ट में नहीं रखी गई, अपील में, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में ये बातें उठती हैं कि Cross examination में ये क्यों नहीं पूछा गया, Cross examination में ऐसी सजेशन कहां दी गई है।